Hello students, मैं आपके साथ हूँ problem set 17 को लेकर। सो problem set 17 में फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, write the proper number in box. ये जो बॉक्सेस दिए हैं क्वेश्चंस में, ये पर यहाँ पे क्या करना है, हमें प्रॉपर नंबर राइट करना है। अभी देखो यहाँ पे क्या दिया है, one by two equal to box, यहाँ पे डैश डिवाइडेड बाय ट्वेंटी। यहाँ पे न्यूमरेटर ढूंढना है, यहाँ पे डिनोमिनेटर ढूंढना है। 15 का डिनोमिनेटर क्या आ जाएगा, पर इसका जो रिलेशन है, ये इसका जो रिलेशन, इस फ्रैक्शन का रिलेशन इसके साथ कुछ ना कुछ है। सो क्या रिलेशन है ये हमें ढूंढना है। ओके, अभी देखो, अभी 2 को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई किया तो 20 आ जाएगा। देखो अगर यहाँ इसको अगर 2 से हमने उसी दूसरे नंबर से मल्टीप्लाई किया तो ये बड़ा नंबर आ सकता है। ओके, ये छोटा फ्रैक्शन है, छोटे फ्रैक्शन हम दूसरे नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें बड़ा फ्रैक्शन मिल जाएगा। सो हम यहाँ पे कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यहाँ पे हमें टू इंटू टेन, टू टेन ज़ा ट्वेंटी। ओके, अगर हम ये एक ही फ्रैक्शन है ना, न्यूमरेटर को अगर हम 10 से डिवाइड करें तो न्यूमरेटर, डिनोमिनेटर को हम 10 से डिवाइड करें तो न्यूमरेटर को भी हम 10 से डिवाइड करना पड़ेगा। सो यहाँ पे 1 इंटू टेन करेंगे, सो हमें क्या मिल जाएगा, 10। इसका मतलब क्या है, ये आ गया हमारा आंसर। सो यहाँ पे हम लिखेंगे 10। अंडरस्टैंड? इसका मतलब क्या है, इन दोनों ये क्या है, एक दूसरे के इक्विवेलेंट है। ओके, एक दूसरे के क्या है, इक्विवेलेंट है, पर कौन सी नंबर से है, 10 नंबर से। ओके, अगर इस नंबर को 10 से मल्टीप्लाई किया, इस फ्रैक्शन को अगर हम 10 से मल्टीप्लाई किया तो हमें ये फ्रैक्शन मिल जाएगा। अंडरस्टैंड? अभी देखो यहाँ पे, यहाँ पे क्या करना है, four by three equal to fifteen by यहाँ पे डिनोमिनेटर ढूंढना है, न्यूमरेटर दिया है। सो देखो अभी ये यहाँ पे न्यूमरेटर में 3 है, ये 3 को हम कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो 15 मिल जाएगा। कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। ओके, थ्री फाइव ज़ा यहाँ पे हमें 15 मिल रहा है। इसको अगर हम थ्री से फाइव से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो इसको भी हमें 5 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी। सो हमें यहाँ पे आंसर का आ गया 20। अंडरस्टैंड? कैसे हम रिलेट करते हैं एक दूसरे से, न्यूमरेटर न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से रिलेट करेंगे और न्यूमरेटर को रिलेट करने के बाद अगर न्यूमरेटर को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करें उसी नंबर से हमें डिनोमिनेटर को भी क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तब आ जाएगा हमारा आंसर। अभी क्वेश्चन नंबर 3 क्या है, देखो question number three by nine by eleven equal to eighteen by यहाँ पे डैश। ओके, इन दोनों का रिलेशन कैसा है, देखो 9 को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई किया तब हमें 18 मिल जाएगा, नाइन इंटू टू आ गया कि 18। ओके, सो इसको अगर हम 2 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो डिनोमिनेटर को भी 2 से ही मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इलेवन इंटू टू किया, सो हमें क्या मिल जाएगा 22। इसका मतलब क्या है, यही हमारा आंसर है। देखो यहाँ पे 22 आ जाएगा, यहाँ पे 20, ये भी हमारा आंसर है, इसलिए यहाँ पे मैंने 20 लिखा। ओके, देखो अभी यहाँ पे देखो, यहाँ न्यूमरेटर नहीं दिया है पर डिनोमिनेटर दिया है। सो हम क्या करते हैं, डिनोमिनेटर का रिलेशन देखते हैं। तो देखो यहाँ पे ये छोटा नंबर है ना, इसको कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तब ये 14 आ जाएगा। कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे, एट फाइव ज़ा फोर्टी। ओके, सो एट फाइव अगर फोर्टी आ रहा है सो, ये एट यहाँ पे मल्टीप्लाई है, इसके यहाँ जाकर क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। सो, फोर्टीन को अगर हम एट से एट फोर्टी को अगर हम फाइव से डिवाइड कर रहे हैं तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, एट। अगर हम इसको डिवाइड इसको फाइव से डिवाइड करके ये आ जाएगा तो इसको भी फाइव से डिवाइड करके इस यहाँ पे आंसर आ जाएगा कि नहीं। सो, देखो अब यहाँ पे यहाँ पे हमें क्या करना है एक्चुअली एट फाइव यहाँ पे क्या आ रहा था, फोर्टी आ रहा था, तो हमने क्या कंसिडर किया, अगर हम फोर्टी को फाइव से डिवाइड करेंगे तो एट आ जाएगा। सो यहाँ पे भी वैसा ही करना पड़ेगा, टेन को हमें कौन से नंबर से डिवाइड करना पड़ेगा, फाइव से डिवाइड करने का क-, करना पड़ेगा, तब हमारा ये न्यूमरेटर आ जाएगा। सो फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, क्या आ जाएगा यहाँ पे टू, सो ये रहेगा टू हमारा। अंडरस्टैंड। अगर हमें यहाँ पे इन फर्स्ट सेकेंड थर्ड एग्जांपल्स में क्या दिया था, हमें छोटा फ्रैक्शन दिया था, बड़ा फ्रैक्शन निकालना था, तो मल्टीप्लिकेशन करके हम इजीली निकाल सकते थे। पर यहाँ पे क्या दिया है, बड़ा फ्रैक्शन दे दिया है ऑलरेडी और छोटा फ्रैक्शन निकालना है। सो उस, उस टाइम हम क्या करेंगे, जो छोटा फ्रैक्शन दिया है ना, ये एक दिया रहता है फ्रैक्शन में, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दिया रहता है, यहाँ पे डिनोमिनेटर दिया था, तो डिनोमिनेटर की हेल्प से हम क्या करेंगे, इस डिनोमिनेटर को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करके आ जाएगा, वही नंबर हम क्या करेंगे यहाँ पे डिवाइड करेंगे, वही नंबर से हम क्या करेंगे यहाँ पे डिवाइड करेंगे। सो फोर्टी को हमने कौन से नंबर से डिवाइड किया, फोर्टी को हमने फाइव से डिवाइड किया, एट आ गया। सो टेन को भी फाइव से डिवाइड किया तो न्यूमरेटर आ जाएगा हमारा, इसलिए हमें क्या किया यहाँ पे ऐसा क्लू लगा दिया। ओके, नाउ सी इधर भी वैसा ही है, यहाँ पे बड़ा फ्रैक्शन दिया है, छोटा फ्रैक्शन निकालना है। सो हम क्या करते हैं, ये न्यूमरेटर में जो दिया है ना ये छोटा फ्रैक्शन, उसको कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तब ये फोर आ जाएगा। सो इसको हमें कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, फोर से ही मल्टीप्लाई करना तो बढ़ेगा तब हमारा फोर आ जाएगा। इसका मतलब क्या है, इसको फोर से डिवाइड करना पड़ेगा तब ये आ जाएगा। इसको कौन से नंबर से डिवाइड करना पड़ेगा, फोर से डिवाइड करना पड़ेगा तब ये नंबर आ जाएगा। इसका मतलब क्या है, फोर से फोर, फोर को फोर से डिवाइड किया तब ये वन आ गया, इसको फोर से डिवाइड किया तो ये आ गया, तो इसको भी फोर से डिवाइड करना पड़ेगा तब ये यहाँ का आंसर आ जाएगा। इसका मतलब क्या है, ट्वेंटी को फोर से डिवाइड करना पड़ेगा। सो ट्वेंटी को फोर से डिवाइड करने के बाद कौन सा नंबर आ जाएगा हमारा, यहाँ पे आ जाएगा फाइव, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, तो यहाँ पे आ जाएगा फाइव। ये फाइव क्या है हमारा आंसर है। अंडरस्टैंड। सॉरी यहाँ पे फाइव एग्जाम्पल रिमेनिंग है, पहले हम ये सॉल्व कर लेते हैं। ओके, देखो अभी फोर्टीन डिवाइड बाई ट्वेंटी सिक्स, ये बड़ा फ्रैक्शन दिया है, ये छोटा ट्वेंटी सिक्स और थर्टीन को देखो, ये छोटा फ्रैक्शन है, बड़ा फ्रैक्शन निकाल यहाँ पे दिया है, छोटा फ्रैक्शन निकालना है। सो थर्टीन को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करोगे तब ट्वेंटी सिक्स आ जाएगा, थर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी सिक्स। इसका मतलब क्या है, अगर हम इसको टू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, इसको टू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तब ये आंसर आ रहा है, इसको टू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तब ये आंसर आ जाएगा, आ रहा है। इसका मतलब क्या है, इसको टू से डिवाइड करना पड़ेगा तब ये आंसर आ जाएगा। इसको टू से डिवाइड करने करेंगे तो इसको भी टू से डिवाइड करेंगे। देखो अभी Twenty six divided by two equal to thirteen आ गया। तो फोर्टीन डिवाइडेड बाय टू किया तो क्या आ जाएगा, सेवन आ जाएगा। इसका मतलब क्या है, सेवन क्या है हमारा इधर का आंसर, न्यूमरेटर का आंसर। अंडरस्टैंड? हमने पहले क्या कर लिया, इसको कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं तब ये आंसर आ जाता है। तो इस थर्टीन को अगर टू से हम मल्टीप्लाई करते हैं ट्वेंटी सिक्स आ जाता है। तो हम क्या करते हैं यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स को टू से डिवाइड करते हैं। ट्वेंटी सिक्स को टू से डिवाइड किया तो थर्टीन आ रहा था। सो न्यूमरेटर को भी वही नंबर से डिवाइड करते हैं तो सेवन आ रहा है। इसका मतलब क्या है, यही हमारा आंसर है। अभी यहाँ पे चेक करो, यहाँ पे भी छोटा फ्रैक्शन निकालना है, बड़ा दिया है। तो पहले हम जो दिया है छोटा फ्रैक्शन उसको और इसका डिनोमिनेटर का क्या करते हैं, कंपेरिजन करते हैं। अभी देखो थ्री को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तब सिक्स मिल जाएगा। यहाँ पे थ्री को टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तब सिक्स मिल जाएगा। इसका मतलब क्या है, इसको टू से मल्टीप्लाई किया तो टू से इसको डिवाइड करना पड़ेगा, six by two equal to क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। अगर इसको थ्री टू से डिवाइड करें तो इसको भी टू से डिवाइड करना पड़ेगा, फोर डिवाइडेड बाई टू, यहाँ पे क्या आ जाएगा टू। यही हमारा क्या है आंसर है। यहाँ पे मैं आंसर राइट कर लेती हूँ। Okay, understand all of you how we can solve this. Okay, so seven number का एग्जाम्पल हमने पहले ही देख लिया था, फिर से बता देती हूँ। यहाँ पे क्या है, इन दोनों का रिलेशन देखा है। यहाँ पे क्या देखा था मैंने, बोला था ये छोटा फ्रैक्शन है, इसको कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तब ये बड़ा मिल जाएगा। तो यहाँ पे अगर वन को हम फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर मिल जाएगा। इसका मतलब क्या है, इसको हमें फोर से डिवाइड करना पड़ेगा। इसको उस जिस नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं उसी नंबर से इसको डिवाइड करेंगे। Okay, four by four equal to one, तो twenty by four equal to five. ये क्या आ गया हमारा आंसर। यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, फाइव लिखेंगे। ओके, अभी यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी छोटा फ्रैक्शन निकालना है, बड़ा दिया है। सो पहले क्या जो छोटा फ्रैक्शन दिया है ना डिनोमिनेटर का, उसका और इसका रिलेशन क्या है देखते हैं। सो यहाँ पे क्या रिलेशन है, फाइव को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तब ट्वेंटी फाइव मिल जाएगा, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। ओके, फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तब ट्वेंटी फाइव मिल जाएगा। और इसको क्या करेंगे अब फाइव से ही क्या करेंगे, ट्वेंटी फाइव को डिवाइड करेंगे। ट्वेंटी फाइव को क्या करेंगे, फाइव से डिवाइड करेंगे, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। अगर इसको फाइव से डिवाइड कर रहे हैं तो इसको भी फाइव से डिवाइड करना पड़ेगा, टेन बाय फाइव, यहाँ पे क्या आ जाएगा टू। सो यही हमारा आंसर है टू। अंडरस्टैंड? ओके, देखो ये सेकंड क्वेश्चन है। अभी सेकंड क्वेश्चन में क्या दिया, find an equivalent fraction of denominator eighteen for the each of the following fraction. जो फ्रैक्शन दिए हैं उन सभी फ्रैक्शन के क्या चाहिए, डिनोमिनेटर एटीन चाहिए। ओके, सिर्फ डिनोमिनेटर एटीन चाहिए तो हम डिनोमिनेटर के कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तब एटीन आ जाएगा। यही नहीं करना है, ये पूरा एक फ्रैक्शन होता है, ये पूरा एक फ्रैक्शन होता है। सो फ्रैक्शन में हमें कंडीशन क्या दी है, सिर्फ फ्रैक्शन को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तब हमें एटीन मिल जाएगा। सॉरी, फ्रैक्शन में जो डिनोमिनेटर है उसको कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तब एटीन मिल जाएगा। ये हम निकालते हैं। अभी देखो वन बाई टू, अभी देखो टू को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तब एटीन मिल जाएगा, कौन सा नंबर है, चलो टू नाइन ज़ा एटीन, टू नाइन ज़ा एटीन आ रहा है। अगर इसको नाइन से डिवाइड कर रहे हैं तो ऊपर के न्यूमरेटर को भी नाइन से डिवाइड करना पड़ेगा। सो यहाँ पे क्या आ रहा है, nine by nine. Okay, so sorry nine by eighteen आ रहा है, यहाँ पे एटीन है, हमें एटीन ही चाहिए था ना। ओके, दूसरा फ्रैक्शन कौन सा है, two by three. So three को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तब एटीन आ जाएगा। अगर हम इसको कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तब एटीन आ जाएगा। सो उसी नंबर से हम न्यूमरेटर को भी डिवाइड करने वाले हैं, आपको बताया मैंने। ओके, अभी बताओ मुझे, थ्री को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तब एटीन, थ्री को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तब एटीन आ जाएगा। अगर इसको सिक्स से मल्टीप्लाई करें तो इसको भी सिक्स से मल्टीप्लाई, बे सिक्स ट्वेंटी जा, सिक्स टू जा ट्वेल्व, थ्री सिक्स जा एटीन। ओके, अभी नेक्स्ट फ्रैक्शन कौन सा है, फोर बाय सिक्स। अभी फोर को सिक्स को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तब एटीन आ जाएगा। सो सिक्स को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो एटीन आ जाएगा। अगर इसको थ्री से मल्टीप्लाई करें तो इसको भी थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तब हमारा आंसर सही आएगा। फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और सिक्स थ्री ज़ा एटीन। ये आ गया हमारा first nine by eighteen first fraction, ये twelve by eighteen second fraction, यहाँ पे भी twelve by eighteen third fraction. Okay, अभी नेक्स्ट फ्रैक्शन कौन सा है, टू बाय नाइन। सो नाइन को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तब एटीन आ जाएगा, टू से मल्टीप्लाई करेंगे तब एटीन आ जाएगा। ओके, और उसी नंबर से हमें न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई करना है। यहाँ पे क्या आ जाएगा, four by eighteen. Understand? Okay, next fraction कौन सा है, वन टू थ्री फोर हो गया, वन टू थ्री फोर। अभी है सेवन बाय नाइन। अभी इस नाइन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तब एटीन आ जाएगा। यहाँ इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो न्यूमरेटर को भी टू से, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, नाइन टू ज़ा एटीन। ये आ गया नेक्स्ट फ्रैक्शन। अभी उसके बाद जो है five by three, five by three. So five को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तब एटीन आ जाएगा, और थ्री को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तब एटीन आ, थ्री को अगर हम सिक्स से मल्टीप्लाई करें तो एटीन आ जाएगा। इसका मतलब क्या है, फाइव को भी हमें सिक्स से ही मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, थ्री सिक्स ज़ा एटीन। सो यहाँ पे आंसर आ रहा है थर्टी बाई एटीन। सो यहाँ पे जो कंडीशन बताई वो फॉलो हो रही है। वहाँ पे भले ही उन्होंने डिनोमिनेटर को बताया होगा, पर अगर हम डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करते हैं जिस नंबर से, उसी नंबर से हम न्यूमरेटर को भी मल्टीप्लाई करते हैं। ऑलवेज ध्यान में रखना। यहाँ पे कंफ्यूज करने के लिए भी आपको, आप नहीं तो बोलोगे आप मैम यहाँ पे सिर्फ डिनोमिनेटर को ही मल्टीप्लाई करने को बोला है, तो ऐसा नहीं चलता है कभी। जो फ्रैक्शन होता है वही एक ही फ्रैक्शन होता है, ये जो है एक ही फ्रैक्शन है। सो अगर हम डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई कर रहे थे न्यूमरेटर को भी उसी नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ता है। ओके ओके, अभी हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, question three, find an equivalent fraction with denominator five for the following fraction. अभी ऊपर हमें डिनोमिनेटर क्या चाहिए था, सबका डिनोमिनेटर एटीन चाहिए था। अभी नीचे का, नीचे हमें सबका डिनोमिनेटर क्या चाहिए, क्वेश्चन थ्री में हमें सबका डिनोमिनेटर क्या चाहिए, फाइव चाहिए। अभी देखो यहाँ पे तो फ्रैक्शन तो बड़ा दिया है, सो हम कैसे कर सकते हैं, छोटा फ्रैक्शन कैसे ला सकते हैं, सब वहाँ पे हमें डिवाइड करके भी ला सकते हैं, पर मैं आपको एक मल्टीप्लिकेशन मल्टीप्लिकेशन की मेथड बताती हूँ हम कैसे डिनोमिनेटर फाइव ला सकते हैं। सो देखो फर्स्ट फ्रैक्शन कौन सा है, सिक्स बाय फिफ्टीन। यहाँ पे हमें कौन सा डिनोमिनेटर चाहिए, फाइव चाहिए। अभी देखो फाइव से कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टीन मिल जाएगा, थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टीन। मैं यहाँ पे वन बाय वन सबके सभी फ्रैक्शन राइट कर लेती हूँ। ओके, फर्स्ट सेकंड जो फ्रैक्शन है यहाँ पे टेन बाय ट्वेंटी फाइव है। थर्ड जो है वो कौन सा है, twelve by thirty. After that four कौन सा है, six by ten and five कौन सा है, twenty one by thirty five. ये सभी फ्रैक्शन मैंने राइट कर लिए हैं। ओके, अभी देखो सबका डिनोमिनेटर क्या चाहिए हमें, फाइव चाहिए। मैं यहाँ पे फाइव फाइव राइट कर लेती हूँ। सबका डिनोमिनेटर क्या चाहिए हमें, फाइव फाइव चाहिए। ओके, सबका डिनोमिनेटर फाइव चाहिए, मैंने राइट कर लिया। अभी देखो फाइव को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टी मिल जाएगा, थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टी मिल जाएगा, ट्वेंटी फाइव को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो सॉरी फाइव फाइव को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी फाइव मिल जाएगा, कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। अभी इस फाइव को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तब सिक्सटी मिल जाएगा, यहाँ पे हम सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तब सिक्सटीन मिल जाएगा। इस फाइव को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तब थर्टी फाइव मिल जाएगा, यहाँ पे सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तब थर्टी फाइव मिल जाएगा। यहाँ पे फाइव से फाइव को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तब टेन मिल जाएगा, यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन मिल जाएगा। अभी ये हो गया, सबका डिनोमिनेटर हो गया क्लियर। अभी देखो यहाँ पे हमें फाइव चाहिए, ये थ्री क्या कर देना है, कट कर देना है। सभी नंबर में जो सेकंड नंबर है ना वो हमें कट कर देना है, इसलिए हम क्या कर रहे हैं ऊपर भी वही नंबर ले रहे हो। देखो ध्यान से देखो, सबके न्यूमरेटर में भी वही नंबर लिख रही हूँ। यहाँ पे सेवन है, यहाँ पे भी सेवन लिख रही हूँ, यहाँ पे टू है, यहाँ पे टू लिख रही हूँ, यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे फाइव लिख रही हूँ, क्योंकि हमें फाइव फाइव चाहिए, रिमेनिंग नंबर हमें कट कर देने हैं। और नंबर कब कट होते हैं, जब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में अगर ये यहाँ पे दो ऊपर भी वही नंबर है नीचे भी वही नंबर है, तब हम क्या कर सकते हैं, उनको कट कर सकते हैं। इसलिए मैंने क्या किया, सबके न्यूमरेटर में क्या लिया लिखा, जो नंबर कट करना है वही नंबर हमने न्यूमरेटर में भी लिख लिया। अभी थ्री को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तब सिक्स आ जाएगा, थ्री को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तब सिक्स मिल जाएगा। ओके, अभी ये ने ये नंबर देखो, अभी इस यहाँ पे टेन चाहिए, फाइव को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तब टेन मिल जाएगा, फाइव टू ज़ा टेन। यहाँ पे सिक्स को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तब ट्वेल्व मिल जाएगा, टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेल्व मिल जाएगा। इस सिक्स को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तब इस टू को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तब सिक्स मिल जाएगा। यहाँ पे थ्री टू ज़ा सिक्स। यहाँ पे देखो सेवन को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तब ट्वेंटी वन मिल जाएगा, थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी वन मिल जाएगा। देखो अभी मैं यहाँ पे क्या कर रही हूँ, मल्टीप्लिकेशन तो लिख राइट कर लिया, ये थ्री कट कर देती हूँ, सिक्स कर दे कट कर देती हूँ, सेवन, ये टू और ये फाइव कट कर देती हूँ, और जो आया है हमारा आंसर वो टू बाई फाइव यहाँ पे आया है, टू बाई फाइव यहाँ पे आया है, टू बाई फाइव यहाँ पे आया है, थ्री बाई फाइव और यहाँ पे आया है थ्री बाई फाइव। तो सबका डिनोमिनेटर फाइव आया है क्या? देखो सबका डिनोमिनेटर क्या आ गया, फाइव आ गया। See check it once. So जो मैंने मेथड बताई वो इजी है कि नहीं? हम्म, कैसे लगी आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, और वीडियो को हमारे, हमारी वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर करना है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है। Understand? Now our question number four will be the from the fraction given below pair of equivalent fraction. यहाँ पे देखो from the fraction given below pair of equivalent fraction, यहाँ पे इक्विवेलेंट फ्रैक्शन की पेयर हमें ढूंढनी है। यहाँ पे ऑलरेडी पेयर दी है, आगे पीछे दी होगी, हमें क्या करनी है उसमें से फाइंड आउट करनी है। सो, आपको क्या करना पड़ेगा, न्यूमरेटर का वही नंबर का मल्टीपल और डिनोमिनेटर का वही नंबर का मल्टीपल। सो, देखो वही नंबर का मल्टीपल मीन्स what, अभी देखो यहाँ पे टू पे टू के मल्टीपल कौन सा नंबर दिख रहा है, यानी कि टू के टेबल में जो नंबर आते हैं वो कौन, कौन से फ्रैक्शन में दिख रहे हैं। टू के टेबल में कौन से नंबर आते हैं, फिफ्टीन आते हैं, एटीन आते हैं, टेन भी आता है। सो इन तीनों में आपको चेक करना है, फोर्टीन भी आता है, फाइव सेवन ये नहीं आते। सो आप क्या करोगे, वन टू थ्री फोर, इन फोर में, फोर में क्या करोगे, चेक करोगे। अभी देखो यहाँ पे आप पहले क्या करते हो, चेक करो। यहाँ पे देखो टू के टेबल में कौन से नंबर पे फोर्टीन आता है, सेवन नंबर पे। सो थ्री के टेबल में भी क्या आना चाहिए, सेवन नंबर पे ही उसका डिनोमिनेटर आना चाहिए। तो थ्री के टेबल में सेवन नंबर पे ये डिनोमिनेटर आ रहा है क्या, टू सिक्स ज़ा एटीन, तो टू सिक्स ज़ा एटीन आता है, सेवन नंबर पे आना चाहिए। इसका मतलब क्या है, ये नहीं आएगा। सो फिफ्टीन का चेक करो, थ्री के टू के टेबल में फिफ्टीन नहीं आता, सो हम डायरेक्टली क्या करेंगे, टू के टेबल में एटीन आता है, एटीन चेक करेंगे। टू नाइन ज़ा एटीन आता है, तो थ्री सेवन ज़ा भी और डिनोमिनेटर जो आएगा वो क्या आना चाहिए, थ्री नाइन ज़ा ही आना चाहिए। यहाँ पे टू नाइन ज़ा एटीन, सो थ्री नाइन ज़ा सेवनटीन आ रहा है क्या, देखो चेक करो, टू नाइन ज़ा एटीन आ रहा है, थ्री नाइन ज़ा सेवन ट्वेंटी सेवन भी आ रहा है। सो इसका मतलब क्या है, ये दोनों क्या है, pair of equivalent fraction. So आपको ऐसे कैसे लिखना है पे, पेयर को, एटीन बाय ट्वेंटी सेवन ऐसे लिखना है। टू नाइन ज़ा एटीन, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, इसीलिए आपको क्या करना है, ये हो गई पेयर। ओके, अभी चेक करो, ये हो गई और ये हो गई। अभी हम क्या चेक करेंगे ये सेकंड पेयर को, फाइव बाय सेवन। अभी फाइव के मल्टीपल में कौन से नंबर है न्यूमरेटर में चेक करो, फिफ्टीन है और टेन है, यानी कि ये दोनों फ्रैक्शन हो सकते हैं उसके पेयर। सो फाइव के नंबर में थ्री नंबर, फाइव के टेबल में थ्री नंबर पे फिफ्टीन है, सेवन के टेबल में भी थ्री नंबर पे ही थर्टी थ्री चाहिए, तब ये क्या हो सकते हैं, इक्विवेलेंट हो सकते हैं। सो सेवन के टेबल में थ्री नंबर पे थर्टी थ्री है क्या, नहीं है। सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, नहीं है यहाँ पे। सो अभी यहाँ देखो, देखो यहाँ पे ये पेयर हो गई, ये था फाइव के टेबल में फिफ्टीन था और टेन था। अभी हम इसको चेक करेंगे, वही फाइव के टेबल में टू नंबर पे टेन है, सो सेवन के टेबल में भी टू नंबर पे ही फोर्टीन चाहिए, सो है, ओके है, यानी कि यह क्या है, five by seven equal to ten by fourteen, क्योंकि क्या होता है फाइव टू ज़ा टेन एंड सेवन टू ज़ा फोर्टीन होता है, that's why it is a equivalent fraction. Okay, ये हो गई, ये भी हो गई। अभी हमें क्या चेक करना है, फाइव बाई इलेवन। अभी फाइव के टेबल में और कौन से कौन से नंबर है, फिफ्टीन है। अभी फाइव के टेबल में थ्री नंबर पे फिफ्टीन आता है, इलेवन के टेबल में थ्री नंबर पे थर्टी थ्री चाहिए, सो है यहाँ पे देखो मिल रहा है। सो इसका मतलब क्या है, five by eleven equal to fifteen by thirty three. Understand कैसी पेयर ढूंढनी है। ओके, वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताना है। हाँ देखो ये हो गया, ये हो गया। अभी ये दोनों पेयर है कि नहीं देखो, अभी सेवन के टेबल में फोर्टीन जो है टू नंबर पे है, नाइन के टेबल में भी एटीन टू नंबर पे जाइए तो है, ओके ये भी है। सो इसका मतलब क्या है, seven by nine equal to fourteen by eighteen. यहाँ पे क्या मिला, ये हमें आंसर मिल गया। ओके, ये पेयर मिल गए। सो कितने पेयर है, one two three four pair मिले। अंडरस्टैंड कैसे पेयर ढूंढना है। नाउ हमारा last question, to find equivalent fraction for each of the following fraction. सब सभी फ्रैक्शन के इक्विवेलेंट फ्रैक्शन ढूंढने हैं। सो फर्स्ट फ्रैक्शन कौन सा है, सेवन बाय नाइन। अगर इसके इक्विवेलेंट फ्रैक्शन ढूंढने हैं तो हम क्या करेंगे, हम क्या कर सकते हैं, देखो न्यूमरेटर ये जो पूरा फ्रैक्शन है ना उन दोनों को टू से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। देखो नाइन टू से मल्टीप्लाई किया, टू से मल्टीप्लाई किया, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, नाइन टू ज़ा एटीन, ये आ गया इसका इक्विवेलेंट फ्रैक्शन। ओके, हम इस पूरे फ्रैक्शन को थ्री से भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं। देखो seven by nine into three into three, so seven three ज़ा ट्वेंटी वन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन। सो यहाँ पे भी ये क्या आ गया, equivalent fraction of this number. इसका इक्विवेलेंट ये मिल गया और ये भी इसका ही इक्विवेलेंट है। हम क्या कर सकते हैं, उसी फ्रैक्शन को टू से, थ्री से, फोर से, फाइव से मल्टीप्लाई कर कर ये क्या कर सकते हैं, उसका इक्विवेलेंट निकाल सकते हैं। अभी देखो नेक्स्ट कौन सा है, फोर बाय फिफ्टीन। इसका इक्विवेलेंट ढूंढना है तो इस फ्रैक्शन को हम टू से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। देखो फोर टू ज़ा एट, फिफ्टीन, फोर ज़ा सिक्सटी, तो सिक्सटी यहाँ पे ये आ गया इसका फ्रैक्शन, इसका इक्विवेलेंट फ्रैक्शन ये, इसका इक्विवेलेंट फ्रैक्शन ये। अभी इस फ्रैक्शन को हम क्या कर सकते हैं, फिर से थ्री से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव, ओके, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व एंड फिफ्टीन थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर्टी फाइव। सो ये ट्वेल्व बाई फोर्टी फाइव भी क्या है, इसका ही इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है। इसके दो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन मिले, इसके भी हमने दो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकाले। इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालने के लिए क्या चाहिए, जो फ्रैक्शन दिया है उसके न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर को सेम नंबर से मल्टीप्लाई करना है, यानी कि उसी फ्रैक्शन को क्या करना है, सेम नंबर से मल्टीप्लाई करना है। अंडरस्टैंड? टू ट्वेल्व सिक्स आ गया, इलेवन टू टू ट्वेंटी टू आ गया। इस पूरे फ्रैक्शन को हमने टू से मल्टीप्लाई किया, ये आ गया, और इस फ्रैक्शन को हमने थ्री से मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया। तो ये मिल गए उसके इक्विवेलेंट फ्रैक्शन। अंडरस्टैंड? वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताना है हमें। हमारे वीडियो को क्या करना है, लाइक करना है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। ओके बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट के साथ।